दोस्तों आप सबको स्वागत है आज के इस वीडियो में और हम आज आपको food और nutrition से सम्मंधित दो ऐसे courses के बारे में बताने जा रहे हैं जो कि एगनु द्वारा संचालित होता है इगनु यानि कि इंद्रागाधी National Open University यह नाम किसी के लिए भी नया नहीं है यह दिल्ली में स्थित एक Open University है जो distant courses के साथ सत्थ online courses भी संचालित करती है और यहां से किये गए जो भी courses हैं चाहिए हो certificate हो, diploma हो या master हो सबकी पूरे देश में मानेता है तो चलिए हम आपको आज उन दो courses के बारे हम बता रहे हैं जो आपके लिए काफी ज़्यादा useful होंगे तो आज हम जिस course के बारे में बताने जा रहे हैं उसमें पहला course है Masters of Science, Food and Nutrition जिसको के short में MSC, DFSM कहा जाता है इस course की जो duration है minimum 2 साल है और maximum duration 5 साल है और इस course की जो total fees है वो है 32,400 रूपए कोई age बार यहां पर नहीं है आप कभी भी किसी भी उमर में इसको आप कर सकते हैं और eligibility की BSC Home Science है या PG Diploma Dietetics and Public Health Nutrition या equivalent कोई किया हुआ है या graduated है या BSC Honors है या equivalent BMBBS, BHS, BMS हो तो उस सभी इस course के लिए eligible है पूरे जो course का overview क्या है यानि कि आपको इसमें क्या-क्या सिखने को मिलेगा इसमें है सबसे पहला तो है gain knowledge यानि कि आपको food and nutrition संबंदी सारी जो basic चीज़े हैं उसके बार में आपको जानने का मौका मिलेगा Develop critical abilities, offer scientific opinion on popular nutrition, dietetics and other related issues and controversies, acquire a basic grounding in research technique, train and develop a diet counselor and nutrition health communicator develop as institution food administrator and food service managers and develop entrepreneurship skills तो यह सारी चीज़े जो है आपको इसमें सिखने को मिलेगी और registration के लिए यहाँ पे निचे लिंक आया हुआ है आप इसको क्लिक करके आप इस course में अपने को enroll कर सकते हैं अब जिस दूसरे course के बारे में हम आपको बताने जा रहे हैं यह course भी काफी प्रचलित course है इगनुक का और इसका नाम है Diploma in Nutrition and Health Education यानि कि DNHE इसका minimum duration 1 year है और maximum duration इसकी 4 years है यानि कि आप कम से कम एक साल और अदिक्तम 4 साल में इस course को पूरा कर सकते हैं और course की fees काफी कम है सिर्फ 2000 रूपय है और इसमें कोई age बार नहीं है आप कभी इस course को कर सकते हैं इसका program overview क्या है यानि कि आपको इसमें क्या कर सिखने को मिलेगा इसमें कि the aim of the program is to develop a knowledge based in areas of nutrition and public health promote awareness about concepts and principles in communication and their application in nutrition and health education and develop skills for playing the role of nutrition health educators in the community यानि कि आप इस course को अगर कर लेते हैं तो आप जो nutrition expert के रूप में health educators के रूप में community में आप अपनी सेवाएं दे सकते हैं तो इस प्रकार के जो दोनों course है इनको विरेफ में आपको बता दिया कि इसके eligibility क्या है और फिस कितनी है तो आप इन दोनों course से हो करते हैं तो आज आप जो BMS doctor इस दोनों course आपके लिए काफी ज्यादा यूजफूल होंगे यह दोनों आपको practice में मदद करेंगे साथ में अगर कोई इस related कोई vacancy आती है तो वहां भी इन डिग्रियों के माध्यम से आपको नौकरे मिलने में काफी आसानी रहेगी माध्य में ओून आपको आसरी आपको आपकोई भीजाए लिए कोई रहेगी